अब भावना हो तो दादी ज्यानिटी जैसी दादी ज्यानिटी को डॉक्टर में बोल दिया कई साल पहले कि क्रिटिकल कंडिशन ने कभी भी कुछ भी हो सकता है प्रकाश्मणी दादी ने सभी जोन इंचार्ज को पुला लिए अम्लाबाद में कि दादी की हानद कोट खरावे कभी भी कुछ भी हो सकता है सभी जोन इंचार्ज अम्लाबाद में आजो एसी कंडिशन में जब बक्तर कह रहा है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है दादी जाना की दिन defence बहने को बोटी बहएं में बोग लगा सकती हूँगा ओस्पिकल में दिया कहा कि टीज़ोग का अरे हो सकता है उस बहने का हा दादी हो जाएदा तो कहा कि जाओ कुछ अच्छा सा बाबा के लिए बनाकर लगा दाजी के आज तक ये मानियता है, मेरे उपी सुपी घण चलेगा, पर मेरे बाबा को ब्रोग बढ़िया से बढ़िया बना चाहिए, रगना चाहिए, वो कहा कुछ बढ़िया सा बना के लाना, हो सके के कूलों का हार भी लेया, खोड़ी जेर में बहुता ठाई सच के आ लिया दाजी जानी की जमीर पर रहती, प्लिकुट प्रथे गल लाज़े है, आदा घंटा, जब दॉक्टर के रहे हैं कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, एसे कनीशन पे जमीर पर बैठ कर उसने बाबा को आदा घंटा भोग लगाया, और सत वर्ष आईउं का बर्दान पाया, आज जब दाजी जानी की एक सो तेरे साल की होने वाली है, जब लगी में, अगले लेकिने, हमारे साम नहीं हैं, बिल्कुल स्वास, एक एसी मधिला पूरे विश्व में, जो मौस्ट इस्टेबर माइंड को रखती है, पूरे विश्व में लेकि कोई है, जिसके माइंड की रिसर्च हो चुटी है, वो केवल दाजी जानी है, जो हमारी है, आपकी है, पूरे विश्व में एक मात्रे सी महिला, जो सो साल की जादा उमर की होने के बाद भी, इंटरनेशनल संस्था का सुचारू रूम से संचालन कर रही है, वो महिला हमारी दादी है, आपकी दादी है, जिसका नामे जानी दादी है, इतनी ग्रेश, इतनी महान, इतनी पवित्रा आत्मा है, उनकी भोग इस तखा स्वीकार हुआ, कि या तो तभी जा रही थी, या भी कितनी हो गई, उनके साथ के सब धीरे धीरे चले रहें, यह वो अभी तक विराशनल की दी, और हम कैते हैं कि वो जब तक संगम रहें, दादी जी हमारी स्वेस्ट रहें, हमारे बीच में रहें, आप सबसे इस बाद केना चाहूंगी, जो बाबा की मुझे सुनते हैं, नियंतार राओं में चलते हैं, चोबिस गंटे में एक बार, अपने गहने बाबा को भोग जरूर लगाएं, अब कीनो टाइने लगा सकते, नो प्रड्लम, लेकिन एक टाइन, शद्धा से भगवान को भोग उफर करें आप, और फिर परिमाम लेके क्या होता है।